Hello students, welcome to my channel history hub. आज हम अपनी सल्तनत काल की जो श्रृंखला चला रहे हैं उसमें पढ़ेंगे सल्तनत काल में सैन्य व्यवस्था, उसकी डाक व्यवस्था और उसकी न्याय व्यवस्था के बारे में। हमने अपना सल्तनत काल का राजनीतिक इतिहास पढ़ लिया है, उसका आर्किटेक्चर, उसकी स्थापत्य कला के बारे में पढ़ लिया है इससे पहले के लेक्चर्स में। और अब हम इसके जितने भी administration है, जितना भी प्रशासन है उसके बारे में चार पांच लेक्चर्स में इसको ख़त्म करेंगे और फिर ये सल्तनत काल की श्रृंखला जो है वो यहाँ पे समाप्त हो जाएगी। तो यदि आपने वो लेक्चर्स ना देखे हों तो उसको देख लें, और यदि आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो उसको सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको आने वाले लेक्चर्स के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का सत्र, जिसमें हम पढ़ेंगे इसकी सैन्य व्यवस्था, न्याय व्यवस्था और डाक व्यवस्था। मगर सबसे पहले इसको शुरू करने से पहले मैं आपको एक जो वाक्य है, जो फतवाए जहानदारी करके एक पुस्तक थी बर्नी की, उसमें एक उसने बहुत ही अच्छा एक व्याख्या की है कि किस तरह से सेना और प्रशासन, राजत्व और ये तीनों आपस में किस तरह से जुड़े हुए हैं। उसमें उसने लिखा है, राजत्व दो स्तंभों पर आधारित है, पहला है प्रशासन और दूसरा है विजय। दोनों स्तंभों का आधार सेना बताया है उसने। यदि शासक सेना के प्रति उदासीन है तो वह अपने हाथों से राज्य का विनाश करता है। वस्तुतः राजत्व ही सेना है और सेना ही राजत्व है। तो देखिए किस तरह से बर्नी जो राजत्व है उसको सेना से इसलिए जोड़ रहा है क्योंकि उस समय जितना भी जो साम्राज्य था वो केवल सैन्य आधार पे ही उसको मजबूत किया जाता था। तो जो प्रशासन है वो भी किसी तरह से सेना के ऊपर ही निर्भर था। तो ये उसका मोटी मोटी व्याख्या है सेना को लेके। तो इस तरह से हमको पता चलता है कि सेना का कितना ज़्यादा महत्व था सल्तनत काल का जो इतिहास है उसमें अगर हम देखें उसका जो राजनीतिक इतिहास है और जो उसका प्रशासन है, तो प्रशासन में भी क्योंकि हमने देखा इक्ताएँ जो प्रदान की जाती थी सेना को, सैनिक जो अधिकारी थे उनको वेतन ना दे के उनको इक्ताएँ दी जाती थी। तो जो इक्ताएँ दे रहा है तो मतलब प्रशासन में भी सेना का ही योगदान है, क्योंकि जो इक्ताएँ मिल रही हैं जो सैनिक अधिकारी को, वहाँ का प्रशासन भी उन इक्तादारों के अधीन है और वो इक्तादार और कोई नहीं है बल्कि सैन्य अधिकारी हैं। अब हम शुरू करते हैं अपना जो सैनिक का जो सैन्य व्यवस्था है वो इल्तुतमिश के समय से, क्योंकि जो कुतुबुद्दीन ऐबक है उसके समय में तो बहुत ज़्यादा उसको कार्य करने का अवसर प्राप्त नहीं होता, चार साल का इसका शासन है और वो एक वास्तविक सुल्तान भी नहीं कहा जाता। तो इल्तुतमिश के समय में जो सैन्य व्यवस्था थी उसकी शुरुआत करते हुए इल्तुतमिश जो है इस सेना को दो श्रेणियों में बांटता है। पहला है हशम कल्ब। हशम कल्ब जो है वो केंद्रीय सेना है, ऐसी केंद्रीय सेना जो सुल्तान के सीधे नियंत्रण में थी और इसे कल्ब ए सुल्तानी भी कहते हैं। और इसमें शाही जो घुड़सवार थे, शाही घुड़सवार को कहा जाता था सवार कल्ब। तो पहला हमको याद रखना है एक टर्म, अब इसमें टर्मिनोलॉजी बहुत ज़्यादा यूज़ होंगी, शब्दावली बहुत ज़्यादा है इस लेक्चर में पूरे। तो आपसे मेरी गुजारिश यही है कि आप एक रजिस्टर, एक पेन लेके रखें, क्योंकि इसको आपको नोट डाउन करते रहना पड़ेगा, क्योंकि ये जो शब्दावली है कई बार सीधे सीधे ऑब्जेक्टिव प्रश्न में आ जाती हैं। तो हशम कल्ब जो है वो एक ऐसी सेना थी, केंद्रीय सेना, जिसको हम सेंट्रल आर्मी बोल सकते हैं, जो कि सीधे सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि जो सुल्तान है उसके अधीन हुआ करती थी। और इसमें जो घुड़सवार थे उनको सवार कल्ब कहते थे। दूसरी तरह की जो सेना है वो प्रांतीय सेना है, जिसे हशम अतरफ कहते हैं। ये इल्तुतमिश के समय की बात हो रही है। हशम अतरफ प्रांतीय सेना थी जिसमें चार प्रकार के सैनिक थे। अब इसमें जो सैनिक थे वो चार प्रकार के कौन कौन से थे? पहला प्रकार तो था जो सुल्तान के सीधे नियंत्रण में थे और इनकी नियुक्ति जो है वो स्थायी थी, मतलब परमानेंट थे और सुल्तान के सीधे नियंत्रण में थे। दूसरे सैनिक वो थे जो मुक्ता के अधीन थे, यानी कि जो प्रांत में जो मुक्ता है उनके अधीन स्थायी सैनिक। अब ये दो तरह के सैनिक जो हो गए, ये दोनों हो गए स्थायी। अब अस्थायी सैनिक की ज़रूरत क्यों पड़ी? अब जो आखिरी के दो तरह के जो सैनिक हैं, पहले वो सैनिक जिन्हें युद्ध और अभियान के समय में भर्ती किया जाता था। जैसे अगर कोई युद्ध पे जाना है, इल्तुतमिश को मान लीजिए ग्वालियर के युद्ध या अभियान पे जाना है, तो उसके पास जो स्थायी सेना है और जो प्रांतीय सेना है वो उसको लगता है कम पड़ रही है, तो उस अभियान के लिए वो कुछ सैनिकों को भर्ती करेगा जो कि अस्थायी रूप से रहेंगे, मतलब उस अभियान तक के दौरान तक के लिए रहेंगे और उस अभियान के ख़त्म होने के बाद उनको वापस से निकाल दिया जाएगा। तो उनको अस्थायी रूप से भर्ती किया जाएगा और अस्थायी रूप से ही उनको जब तक वो सेवा दे रहे हैं अपनी, तब तक उनको उनकी सैलरी दी जाएगी और वेतन दिए जाएंगे या जो भी उसको इकता देनी है वो अस्थायी रूप से दी जाएगी। और इसके अलावा वो सैनिक भी होते थे जो बिना वेतन सेना में भर्ती होकर लूट में हिस्सा पाते थे। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जब ये कहीं अभियान करते हैं तो वहाँ पे जो लूट का माल होता है जिसको खुम्स बोला जाता है, वो सेना और राज्य के बीच बीच में उसका एक बटे चार और चार बटे पाँच के उसमें अनुपात में बंटवारा होता था। तो जो खुम्स है, जो लूट का माल है, उसमें वो हिस्सा पाने के लिए कुछ सैनिक भर्ती होते थे आ, किसी अभियान के दौरान। तो ये चार प्रकार के सैनिक जो है वो हशम अतरफ में आ गए। दो पहले हुए वो स्थायी, एक सुल्तान के सीधे नियंत्रण में और एक जो है वो मुक्ता के नियंत्रण में स्थायी, और आखिरी के दो हो गए वो अस्थायी। पहले किसी युद्ध या अभियान में भर्ती किए जाने वाले वेतन के बदले और दूसरे बिना किसी वेतन के और लूट का माल में हिस्सा पाने वाले। अब ये बलबन जो था इसने सवार कल्ब, जो मैंने आपको बताया था हशम कल्ब के अधीन जो शाही घुड़सवार थे, जिनको सवार कल्ब बोलते हैं, सवार कल्ब में काफ़ी वृद्धि की और विद्रोही तत्वों से निपटने के लिए उसने दिल्ली के आसपास सैनिक चौकियाँ स्थापित की और वहाँ पे उसने अफगान सैनिक नियुक्त किए थे। जब हमने बलबन पढ़ा तो मैंने बताया था आपको इसके बारे में। तो ये जो सैनिक नियुक्त कर रहा है, चौकियाँ स्थापित कर रहा है विद्रोही तत्वों से निपटने के लिए, तो इससे ये स्पष्ट होता है कि उसके समय तक, यानी बलबन के समय तक सल्तनत का सैनिक वर्गीकरण वर्गीकरण मतलब किस तरह से ऑफिशियल हायरार्की बननी चाहिए, मतलब कौन अधिकारी बड़ा है, फिर उससे बाद एक उसके नीचे कितने सैनिक होने चाहिए, वो वर्गीकरण जो है विस्तृत रूप से स्थापित नहीं हो पाया था। और सल्तनत का जो विस्तृत सैन्य व्यवस्था है और वर्गीकरण है वो खिलजियों के समय ही प्रारंभ हुई, जिसका कारण था तेरहवीं सदी में मंगोलों की बढ़ती हुई शक्ति, जिसका प्रभाव सल्तनत की सैन्य व्यवस्था पे भी पड़ा। अब हम देखेंगे कि मंगोलों का जो सैन्य व्यवस्था था वो काफ़ी विस्तृत था और काफ़ी उसमें वर्गीकरण था, जिसका प्रभाव जो है जब वो मंगोलों का आक्रमण होता है जलालुद्दीन खिलजी के समय में और अलाउद्दीन खिलजी के समय में बहुत ज़्यादा आक्रमण होते हैं, तो खिलजी जो है वो किस तरह से अपनी सेना को इसी दशमलव पद्धति, जो मंगोलों की जो पद्धति थी वो थी दशमलव पद्धति, इस पे अपनी सेना को खिलजी सल्तनत की सेना को आधारित कर देते हैं। तो मंगोलों के दस सैनिकों के अधिकारी को अमीर दाह कहा जाता था। तो ये मंगोलों की पद्धति थी कि जहाँ पे उन, वो अपने दस सैनिक जो थे उसके ऊपर एक अधिकारी रखते थे और उसको अमीर दह कहते थे, और दस हज़ार सैनिकों के अधिकारी को तुमन कहते थे। तो यहाँ से ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनता है, ये मैंने क्विज में भी पूछा था। दस हज़ार सैनिकों को अधिकारी, दस हज़ार सैनिकों के अधिकारी को तुमन कहा करते थे और दस सैनिकों के अधिकारी को अमीर दह कहते थे। और इस, इस इनके बीच जो सौ सैनिकों के अधिकारी को अमीर सादा और हज़ार सैनिकों के अधिकारी को अमीर हज़ारा कहते थे। ये जो अमीर सादा है ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो गए थे जब हमने देखा मोहम्मद बिन तुगलक के समय में किस तरह से विद्रोह हुए और अमीर सादा ने उसमें बहुत ज़्यादा हिस्सा लिया है। और ये अमीर सादा और कोई नहीं, वो मंगोल जो बसे थे आके जलालुद्दीन खिलजी के समय में और उसके बाद फिर ये सल्तनत की सेना में भी नियुक्त हुए। तो ये अमीर सादा मतलब सौ गाँवों के अधिकारी या सौ सैनिकों के जो अधिकारी थे, उन्होंने काफ़ी अहम भूमिका इसमें निभाई थी। और अमीर खुसरो की किरानुस सादे ने रचना है, उसमें अमीर खुसरो ने सर्वप्रथम इस प्रणाली यानी कि मंगोलों की जो दशमलव प्रणाली है उसका उल्लेख सल्तनत की सेना की विभक्ति का वर्णन इसी आधार पे बर्नी बताता है। और आ, मतलब जो किरानुस सादे ने उसमें अमीर खुसरो ने मंगोलों की दशमलव प्रणाली के बारे में उल्लेख किया है। और ये जो दशमलव प्रणाली को जब सल्तनत में लागू कर दिया गया तो किस तरह से उसको विभक्ति की गई, किस तरह से उसका वर्गीकरण किया गया, उसका वर्णन जो है वो बर्नी देता है।
अब बर्नी के अनुसार सल्तनत में सैन्य वर्गीकरण कुछ इस प्रकार था कि दस घुड़सवार की टुकड़ी को सरखेल कहा जाता था। मतलब इसका जो अधिकारी है, दस घुड़सवार के ऊपर जो ऑफिसर है उसको कहते थे सरखेल, यानी कि एक सरखेल बना दिया, आ, सरखेल, और इसके नीचे दस घुड़सवार दे दिए, एक दो, इस तरह से करके दस घुड़सवार जो है वो सरखेल के नीचे आ गए। और इस तरह से एक सरखेल जो है वो दस घुड़सवारों का अधिकारी हो गया। फिर इसी तरह जो सिपह सलार है वो उसके नीचे दस सरखेल दे दिए। अब ये एक सरखेल के नीचे दस हैं, सिपह सलार के नीचे दस सरखेल हैं, तो यानी कि सिपह सलार के पास कितने सेना की टुकड़ी हो गई, सौ, दस गुणे दस। फिर अमीर के पास दस सिपह सलार हैं, यानी एक अमीर जो है वो दस सिपह सलार के ऊपर एक अधिकारी है, तो दस सिपह सलार के पास कितने सरखेल हो जाएंगे, हज़ार। तो इस तरह से ये दशमलव पद्धति है। हमें बस इनके नाम याद रखने हैं। सरखेल के पास दस घुड़सवार की टुकड़ी है, सिपह सलार के पास दस सरखेल हैं, अमीर के नीचे दस सिपह सलार हैं और मलिक के नीचे दस अमीर हैं और मलिक के ऊपर है खान जिसके नीचे दस मलिक हैं। तो इस तरह से जो खान है वो एक लाख सैनिक का अधिकारी है और ये एक आदर सूचक भी था, क्योंकि जब हम देखते हैं कि किस तरह से खान की उपाधि दी जाती थी उलुग खां, जैसे बलबन को उपाधि दी गई थी उलुग खां की और मोहम्मद बिन तुगलक को उपाधि दी गई थी उलुग खां की। तो ये आदर आदर सूचक शब्द की तरह भी इसको इस्तेमाल करते थे और इसका सैन्य में भी है। अब मैं इसको आपको मोटे मोटे समझा देता हूँ थोड़ा। एक खान है, एक खान है, उसके नीचे दस मलिक हैं, एक मलिक, दो मलिक, तीन मलिक, इस तरह से दस मलिक हैं। मलिक, एक मलिक के नीचे दस अमीर हैं, हर एक मलिक के नीचे दस अमीर हैं, मतलब एक इसके नीचे भी दस हैं, इसके नीचे भी दस हैं, इसके नीचे भी दस हैं, सबके नीचे दस दस मलिक हैं, तो सबके नीचे दस दस अमीर हैं। तो एक दो तीन चार, अगर मैं बोलूँ दस अमीर हो गए, एक दो तीन चार, इस तरह से दस अमीर हो गए। अब हर एक अमीर के नीचे, हर एक अमीर के नीचे दस सिपह सलार हैं। तो इस तरह से ये दस दस की जो टुकड़ी बन रही है, तो इसको हम मल्टीप्लाई करते जाएंगे, यानी कि एक खान के नीचे दस मलिक हैं, दस मलिक के नीचे दस, हर एक मलिक के नीचे दस अमीर हैं, तो एक खान के नीचे इस तरह से सौ अमीर हो गए और एक खान के नीचे हो गए सौ अमीर।
एक खान के नीचे हज़ार सिपह सलार हो गए, फिर एक खान के नीचे दस हज़ार सरखेल हो गए, यानी कि एक खान के नीचे करीब एक लाख सैनिक हो गए। तो इस तरह से पूरी दशमलव पद्धति बनी थी। तो यहाँ से प्रश्न बनता है कभी-कभी असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाने के लिए इन अधिकारियों को, यानी कि सबसे बड़े से शुरू करके या सबसे कम में उसको ख़त्म करना है, या सबसे कम, सबसे छोटा जो अधिकारी है उससे लेके सबसे बड़े अधिकारी के क्रम में हमको लगाने के लिए कभी-कभी आ जाता है। या कभी-कभी ये पूछ लेगा कि एक अमीर जो है वो कितने सैनिक का अधिकारी था, तो वो हमको याद रखना है सरखेल के नीचे दस सैनिक हैं, सिपह सलार के नीचे दस सरखेल यानी कि सौ सैनिक हो गए, और इस तरह से अमीर के नीचे दस सिपह सलार यानी कि सौ सरखेल यानी कि हज़ार उसके सैनिक हो गए। अलाउद्दीन के समय मुक्ता अपने सैनिकों के वेतन से कुछ कमीशन काट लिया करते थे, और जब जैसे कमीशन दे रहे हैं तो जो मुक्ता है वो कुछ, जो सैनिक को वेतन मिल रहा है मुक्ता उससे कुछ कमीशन काटते थे। लेकिन गियासुद्दीन ने इस प्रथा को समाप्त कर दिया था और सैनिकों के वेतन का जो रजिस्टर था इसको वसीलात हश्म बोलते हैं। तो ये शब्द हमको याद रखना है, वसीलात हश्म की खुद जांच की गियासुद्दीन तुगलक ने। और मोहम्मद तुगलक के समय सैन्य अधिकारियों से राजस्व वसूलने के अधिकार छीन लिए गए थे और प्रांतों में शिकदार की नियुक्ति की गई थी। अब जैसे मैंने आपको बताया था कि इक्ता उनको दिया गया है सैनिकों को, तो उनके पास सैन्य जो अधिकारी थे उनको राजस्व उनके पास आता था उसी इक्ता से। लेकिन मोहम्मद बिन तुगलक ने जो राजस्व वसूला जाता था वो उन सैन्य अधिकारियों से लेके शिकदारों को दे दिया। मतलब उसने जो उसका जो प्रशासन है, जो राजस्व प्रशासन है, वो सैन्य प्रशासन से अलग कर दिया एक तरह से। तो सैनिकों के पास वो अधिकार नहीं था, अब उसके लिए उसने एक अलग एक अधिकारी की नियुक्ति की शिकदार, और सैनिक जो है अपना वेतन उस राजस्व से शिकदार के माध्यम से ले लिया करते थे। और इन शिकदारों को इब्न बतूता बताता है वली उल खराज, इनका नाम देता है वली उल खराज। फिरोज के समय सैन्य व्यवस्था वंशानुगत हो गई थी। हमने पढ़ा था कि किस तरह से उसने वंशानुगत कर दिया था सब कुछ, जितनी इक्तार प्रणाली और सैन्य व्यवस्था है, और ये काफ़ी भ्रष्ट भी हो गई थी। क्योंकि जब हमने देखा अलाउद्दीन के समय में जो दाग और चेहरा की जो प्रणाली उसने लागू की थी अलाउद्दीन खिलजी को श्रेय जाता है जिसका, उसको फिरोज शाह तुगलक ने भ्रष्ट कर दिया था। और ऐसा एक वृत्तांत भी मिलता है हमको कि फिरोज शाह तुगलक ने खुद एक सिक्का दे के अपने अधिकारी को बोला कि वो घोड़ा जो है वो दीवाने आर्ज यानी कि जो सैन्य विभाग है उससे पास करा ले। और फिरोज ने सेना में दासों की भी भर्ती की थी और नकद वेतन देने के स्थान पे फिर से इक्ता देना शुरू कर दिया था। जैसे कि अलाउद्दीन खिलजी ने जिस प्रथा को बंद कर दिया था कि नकद वेतन देना शुरू किया था अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी सेना को, और इक्ता देना जो है वो बंद कर दिया था। लेकिन फिरोज शाह तुगलक ने इस प्रणाली को, पुरानी जो प्रणाली थी इल्तुतमिश के समय की, उसको फिर से लागू कर दिया और अब सैनिकों को वजहदार कहने, कहा जाने लगा। वजहदार क्यों कहा जाने लगा? क्योंकि ये जो इक्ताएँ थी इनको वजह कहते थे और इसलिए सैनिकों को अब वजहदार कहा जाने लगा। अब कुछ सैन्य शब्दावली हैं, जैसे मैंने आपको बताया काफ़ी शब्दावली आएंगी इस सत्र में, तो इसको नोट डाउन करते रहिए। दीवाने अर्ज, दीवाने अर्ज था वो सैन्य विभाग था जिसकी स्थापना बलबन ने की थी। जब हमने अपना पढ़ा था इतिहास बलबन का तो उसमें बताया था इसके बारे में। और इसको, इसका जो अधिकारी था उसको आरिज मुमालिकात बोलते थे। पहला आरिज मुमालिकात कौन था? इमादुल मुल्क। ये इमादुल मुल्क कौन था ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा अगर आपको याद हो। इसका अमीर खुसरो से क्या रिश्ता था। और इसके बाद आता है सरे जहांदार। सरे जहांदार जो है वो शाही अंग रक्षकों का प्रधान है। बहर सबसे महत्वपूर्ण, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मतलब पढ़ा नहीं जाता इसके बारे में, क्योंकि हम जब भी हम सल्तनत या मुग़ल पढ़ेंगे तो कभी भी नेवी का ऐसा कोई जिक्र नहीं आएगा, नौसेना का ऐसा कोई जिक्र नहीं आएगा। लेकिन ये जो बहर था ये नावों के बेड़े को कहा जाता था बहर, और इनके अधिकारी को अमीर बहर कहा जाता था। तो यहाँ से ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी बनता है। अब ये जो सैनिक थे जो मैंने आपको बताया स्थायी होते थे और अस्थायी होते थे, दो तरह के सैनिक थे। तो स्थायी सैनिकों को वजाहिस या फिर मुस्तब कहा जाता था, और अस्थायी सैनिक जो टेम्परेरी, जैसे कि अभियान पे गए या फिर भर्ती किए गए सैनिक अस्थायी रूप से जो सेना में भर्ती किए गए, उनको गैर वजहिस बोलते थे। तो ये दो शब्द में याद रखने हैं। एक शब्द अगर याद रखेंगे, वजहिस याद रखेंगे, तो गैर वजहिस अपने आप समझ में आ जाएगा। पायक जो है वो पैदल सैनिक को कहते थे, और सरे सिलाहदार जो शस्त्रागार का प्रबंधक है, यानी कि जो आर्मरी है, आर्मरी का जो इंचार्ज है उसको कहते थे सर ए सिलाहदार। खुद और माइफर जो है वो इस्पात निर्मित शिरस्त्राण और कवच है, यानी कि जो हेलमेट पहनते हैं युद्ध में जाते समय, जो हेलमेट और जो ये कवच अपना पहने हुए हैं, इसको बोलते थे खुद और माइफर। तो यहाँ से जो प्रश्न बनता है वो कभी-कभी मैच द फॉलोइंग में बन जाता है। पायक देगा एक तरफ आपको चार दे देगा, पायक, सरे सिलादार, सरे जहांदार और वजहिस दे दिया अगर, और दूसरी तरफ स्थायी सैनिक, पैदल सैनिक, शस्त्रागार प्रबंधक, इस तरह से आपको ऑप्शन दे देगा, तो उसको मैच द फॉलोइंग में मैच करना होता है कभी-कभी। फ़ख्र मुदब्बर ने अपनी पुस्तक अदाबुल हर्ब में अनेक प्रकार के सैन्य उपकरणों का उपकरणों का वर्णन किया है। मतलब बहुत सारे ऐसे, जैसे तलवार हम सुनते रहते हैं, तलवार है, धनुष, तीर, ये सब है, बट इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे सैन्य उपकरण जैसे हुस्क। अब हस्क, हस्क जो है वो एक ऐसी गेंद थी जिसमें चारों तरफ कांटे लगे होते थे। आपने अगर मूवी देखी होगी बाहुबली तो उसमें देखा होगा इस तरह का कुछ ऐसा उपकरण है और इसमें एक ऐसी चेन लगी है और इसको घुमा के मारने के काम आता है। तो इस तरह के बहुत सारे उपकरणों के बारे में मुदब्बिर ने अपनी पुस्तक अदाबुल हर्ब और शुजात, जो युद्ध की प्रणाली के ऊपर, युद्ध नीति के ऊपर ही बनी है, लिखी है उसने, उसमें बहुत सारे ऐसे उपकरणों का उसने वर्णन किया है। और सेना में विभिन्न प्रकार के धनुष, तीर और ढालों का प्रयोग किया जाता था, जिसमें से चीची धनुष सबसे प्रभावी था। तो ये <clears throat> ऐसा वर्णन मुदब्बिर ने किया है और बहुत सारे तीरों और बहुत सारे ढालों के बारे में भी मुदब्बिर ने अपनी इस पुस्तक में बताया है। बटूटा जब भारत आता है इब्न बतूता, तो वो भारत के जो सैनिक हैं उनके बारे में एक ऐसी इंफॉर्मेशन देता है कि जो भारत के सैनिक थे उनमें दो तलवारें रखने की प्रथा थी। दो तलवार कैसे रखते थे? एक तलवार जो है वो घोड़े की काठी में लगी हुई रकाब की तलवार और दूसरी उसके तरकश में रखी हुई। मतलब एक जो है जो घोड़ा बैठा है उसकी काठी के ऊपर जो रकाब लगी हुई जिसके ऊपर बैठ के सैनिक अपना दोनों पैर फंसाता है रकाब में, वहाँ पे एक तलवार लगी होती थी और एक जो है वो सैनिक जो है अपने तरकश में रखता था। तो ये दो तरह की तलवार रखने का इब्न बतूता हमको वृत्तांत देता है। मगरिब, मंजनिक और अरद्दा, ये मैंने आपको पढ़ाया था जब अलाउद्दीन खिलजी के बारे में बताया तो मैंने मंजनिक बताया था आपको किस तरह से होता है। वो भारी भारी पत्थर फेंकने का उपकरण होता है जिससे दुश्मन के किले या मीनार को नष्ट किया जाता है। तो एक बड़ा सा एक शाफ्ट होगा लकड़ी का, उसमें बड़ा सा एक पत्थर रखा जाएगा और फिर उससे, उसकी मदद से उस पत्थर को काफ़ी दूर फेंका जाएगा। तो जो उसमें जो ताकत लग रही है, जो उसको फेंकने में जो मतलब जो जिस ताकत से वो जा रहा है बड़ा सा पत्थर, तो वो जाके दीवार पे अगर टकराएगा तो दीवार को तोड़ सकता है। इस तरह से जो उपकरण है उनका इस्तेमाल किया जाता था। और नाचा कहा करके एक हथियार था जिसको तलवार और गदा का मिश्रण कहा जाता है। तो इस तरह से बहुत सारे उपकरणों का इस्तेमाल हमको मिलता है। जब हमने आपको पिछले लेक्चर में अपने आखिरी में कुछ पुस्तकें बताई थी तो उसमें मैंने बताया था कि टेक्नोलॉजी के ऊपर, सल्तनत काल की टेक्नोलॉजी के ऊपर पुस्तकें लिखी गई हैं। अतहर अली की एक पुस्तक भी बताई थी आपको, एक मोहम्मद हबीब की बताई थी। तो उसमें इन सब का बहुत अच्छे से जिक्र किया गया है। और सल्तनत काल में बारूद या तोपखाने का निर्माण नहीं हुआ, ये एक महत्वपूर्ण तथ्य है और ये हमें याद रखना है कि बारूद या तोपखाने का निर्माण या इस्तेमाल हमको सल्तनत काल में देखने को नहीं मिलता है।
अब ये इसकी सैन्य व्यवस्था पूरी होने के बाद अब हम पढ़ते हैं डाक व्यवस्था किस तरह से थी, किस तरह से डाक जो है वो मतलब किस तरह सूचनाएँ जो हैं उनका फ्लो हुआ करता था, इंफॉर्मेशन फ्लो किस तरह से था। कई जगह व्यापारिक वस्तुओं पे कर प्राप्त करने के लिए चौकियाँ स्थापित की गई थी। मतलब व्यापारिक वस्तुएँ यानी कि जो ट्रेड हो रहा है, जो चुंगी जैसे ली जाती थी या उसके लिए जो कर लिए जा रहे हैं वहाँ पे बहुत सारी चौकियाँ स्थापित की गई कि जब भी व्यापारी वहाँ से गुजरेंगे तो वो कर दे के जाएंगे। तो इसके लिए जो चौकियाँ स्थापित की गई थी उसका सर्वप्रथम उल्लेख जो है मिन्हाज ने किया है अपनी तबकात नासरी पुस्तक में। और बर्नी ने हालांकि बताया है कि अलाउद्दीन की डाक व्यवस्था काफ़ी उन्नत थी, लेकिन जो सल्तनत की डाक व्यवस्था को सुचारू रूप से संगठित करने का जो श्रेय है वो गियासुद्दीन तुगलक को जाता है। और हालांकि ये डाक व्यवस्था की जो नींव है वो पहले ही रखी जा चुकी थी और अलाउद्दीन के समय में भी काफ़ी ये इसको अच्छे रूप से इसको चालू किया गया था, लेकिन इसको एकदम व्यवस्थित रूप से संगठित किया है गियासुद्दीन तुगलक के समय में। और इस डाक व्यवस्था का जो विस्तृत विवरण है वो हमको इब्न बतूता देता है जब वो आता है मोहम्मद बिन तुगलक के समय में, और वो इस तरह से कुछ विवरण देता है कि डाक प्रणाली इतनी कुशल थी कि जहाँ सिंध से दिल्ली की यात्रा में पचास दिन लगते थे, वहीं गुप्तचर की खबरें सुल्तान तक डाक व्यवस्था के माध्यम से केवल पाँच दिन में पहुंच जाती थी। और दो तरह की डाक व्यवस्था के बारे में बतूता हमको बताता है। पहली डाक व्यवस्था है अश्व डाक व्यवस्था, जिससे, जिसे उलूक कहा जाता था। तो ये हमें याद रखना है, अश्व डाक व्यवस्था को उलूक कहते थे और ये हर चार मील की दूरी पर स्थापित राजकीय घोड़े द्वारा संचालित की जाती थी। तो ये हमको दूरी भी याद रखनी है कि चार मील, हर चार मील की दूरी पे राजकीय घोड़ों द्वारा ये संचालित की जाती थी अश्व डाक व्यवस्था। और दूसरी थी पैदल डाक व्यवस्था, जिससे, जिसमें प्रति मील तीन चौकियां थी, मतलब हर एक मील पे तीन चौकियां बनाई हुई हैं जिन्हें दावा कहा जाता था। तो ये शब्दावली मैंने जैसे बताया आपको, इसको नोट डाउन करते रहिएगा। दावा किसे कहते हैं? जो पैदल डाक चौकियां हैं और वो हर एक तीन मील पे, आ, मतलब हर एक मील पे तीन डाक चौकियां ऐसी बनी हैं, यानी कि हर एक बटे तीन मील पे एक चौकी है जिसको दावा कहते हैं, जो पैदल डाक सेवा के लिए है। और जैसे ही संदेश वाहक इस पैदल डाक सेवा की जो भी चौकियां हैं यहाँ उनके पास आता था, उनमें तो ये जो चौकी में जितने भी आदमी उनमें से एक उससे पत्र लेके छड़ हिलाता हुआ पूरी ताकत से दौड़ता था जब तक वो अपने अगले दावा के पास नहीं पहुंच जाता। और इस तरह से जो पैदल डाक व्यवस्था थी वो अश्व डाक से अधिक तीव्र थी, ऐसा हमको वृतांत बताता है इब्न बतूता। और मोहम्मद बिन तुगलक के लिए दौलताबाद तक इसी प्रकार गंगा जल पहुँचाया जाता था। ये भी एक महत्वपूर्ण तथ्य है और ये कभी-कभी प्रश्न में पूछ लिया जाता है। एक तो इसमें दो दो इन्फॉर्मेशन निकलती हैं कि मोहम्मद बिन तुगलक जो है वो गंगा जल का प्रयोग करता था और दूसरा ये कि वो गंगा जल उस तक जो है इस डाक व्यवस्था के ज़रिए ही पहुंचाया जाता था जब वो दौलताबाद में चला गया था अपनी राजधानी को परिवर्तित करके। अब हम देखते हैं इसकी न्याय और दंड व्यवस्था सल्तनत काल की। सबसे पहले फ़ख्र मुदब्बिर का एक न्याय चक्र के ऊपर क्या उसने व्याख्या की है न्याय को लेके और किस तरह से ये न्याय जो है वो एक चक्र की तरह से बना हुआ है और किस तरह से इसमें कड़ियाँ से कड़ियाँ एक दूसरे पे एक दूसरे पे निर्भर हैं, एक दूसरे पे आधारित भी हैं। तो राजा का काम था सैनिक, जो राजा का जो काम है वो सैनिकों के बिना नहीं चल सकता था, क्योंकि जैसे मैंने बताया आपको कि जो पूरी की पूरा जो साम्राज्य है वो सेना के ही शक्ति के ऊपर आधारित है। तो राजा का काम सैनिकों के बिना नहीं चल सकता था, लेकिन ये जो सैनिक हैं ये वेतन के बिना नहीं जी सकते थे और वेतन आता है किसानों से एकत्रित किए हुए राजस्व से। लेकिन किसान राजस्व तभी चुका सकेंगे जब वो सुरक्षित होंगे, प्रसन्न होंगे, खुशहाल होंगे। और ऐसा तभी हो सकता है जब राजा न्याय और ईमानदार शासन को बढ़ावा दे। तो इस तरह से देखें तो सबका जो बेस है, जो सबका मूलभूत इस पूरे ढांचे का जो आधारशिला है वो क्या है? वो न्याय और ईमानदार शासन है। यदि न्याय और ईमानदार शासन होगा तभी जो सैनिक है वो सुरक्षित होंगे, प्रसन्न होंगे, खुशहाल होंगे और राजस्व दे पाएंगे। और जब वो राजस्व दे पाएंगे तभी सेना का वेतन आ पाएगा और जब सेना का वेतन आ पाएगा तभी राजा का काम उन सैनिकों के माध्यम से चल पाएगा। तो एक विशियस सर्किल टाइप का है, एक न्याय चक्र जिसको हम बोलते हैं। तो इसलिए न्याय और जो ईमानदार ईमानदारी के ऊपर शासन जो आधारित है उसके ऊपर सल्तनत काल ने काफ़ी इसके ऊपर महत्व दिया है, इसको जोर दिया है। और सल्तनत काल में कानून लागू करने के जो तरीके हैं वो कुछ इस तरह से थे। सामान्य कानून था सबसे पहले जो सिर्फ मुसलमानों पे लागू किया जाता था, ऐसा कानून जो केवल मुसलमानों पे था। लेकिन जो धर्मनिरपेक्ष अंश हैं, जैसे व्यापार है या कोई वस्तु का आदान प्रदान हो रहा है, उसमें मुसलमानों और गैर मुसलमानों दोनों पे समान रूप से ये कानून लागू होते थे। इसके अलावा है फौजदारी कानून जो कि हिंदू मुस्लिम दोनों के लिए बराबर थे। फौजदारी कानून यानी कि जो क्रिमिनल लॉ है। गैर मुसलमानों का धार्मिक तथा व्यक्तिगत कानून। अब कुछ ऐसे कानून थे जो गैर मुसलमान यानी जैसे मान लीजिए हिंदू के कुछ कानून हैं और धार्मिक कानून है या व्यक्तिगत कानून है, इस तरह के कानून हुआ करते थे। तो delhisaltanat जो है उसने हिंदुओं के सामाजिक मामलों में न्यूनतम हस्तक्षेप किया है और उनके मुकदमों का निर्णय उनकी पंचायतों में विद्वान जो पंडित थे और जो ब्राह्मण हुआ करते थे पंचायतों में, उन्हीं पे छोड़ दिया था, उन्हीं के द्वारा इनका न्याय किया जाता था। और सुल्तानों ने हिंदुओं के सामाजिक मामलों में न्याय करने के लिए अपने न्यायाधीश नियुक्त नहीं किए, मतलब सामाजिक जो मामले थे उनमें नहीं किए, लेकिन हाँ क्रिमिनल जो केसेस हैं, जैसे फौजदारी जिसको हम कानून बोलते हैं या फौजदारी मामले हैं, उसमें ज़रूर इन्होंने न्याय किया या दीवानी मामलों में भी किया। सामाजिक मामले हो गए आ, आ, ऐसे मामले जिसमें उनकी जो ट्रेडिशन है, जो उनके परंपराएं चली आ रही हैं, उसके ऊपर कुछ ऐसे झगड़े हो गए, अगर किसी के मान लीजिए जाति को लेके या किसी के ऊपर ऐसा कुछ ऐसा ट्रेडिशन के ऊपर कुछ झगड़ा हो गया, तो उसमें उन्होंने ऐसा कुछ न्याय नहीं किया है सल्तनत काल के सुल्तानों ने। लेकिन दीवानी मामले हैं, राजस्व से जुड़े हुए मामले हैं या फिर फौजदारी मामले हैं, किसी की हत्या हो गई, चोरी हो गई, उसके ऊपर इन्होंने ज़रूर हस्तक्षेप किया है। तो ये हमें एक महत्वपूर्ण तथ्य याद रखना है कि जो सुल्तान है वो सर्वोच्च अपील का न्यायालय होता था, मतलब सुल्तान से ऊपर कोई नहीं है। और जो उसने न्याय विभाग का जो गठन किया है उसमें सुल्तान जो है वो सबसे ऊपर है। और बर्नी जो है वो अलाउद्दीन के न्याय व्यवस्था से संतुष्ट नहीं था, ये भी एक महत्वपूर्ण तथ्य है। तो बर्नी जो है अलाउद्दीन के समय जो न्याय व्यवस्था थी काफ़ी कठोर थी, जब हमने देखा किस तरह से अंग भंग कर दिए जाते थे, और क्योंकि शरीयत इसकी इजाज़त नहीं देता है, इसलिए बर्नी जो है सच्चा मुसलमान अपने आप को बताते हुए अलाउद्दीन के जो न्याय व्यवस्था है उससे संतुष्ट नहीं था। और उसने उसके जो न्यायाधीश थे हमीमुद्दीन जैसे हैं, उनकी सबकी काफ़ी इसने बहुत ज़्यादा भर्त्सना की है और बहुत ज़्यादा इनको मतलब ऐसा बोला है कि ये अयोग्य काजी थे। खुले दरबार में सुल्तान न्याय किया करते थे और इब्न बतूता बताता है कि मोहम्मद बिन तुगलक जो है वो सोमवार और बृहस्पतिवार को न्याय प्रदान करता था, क्योंकि सभी सुल्तान सैनिक थे। अब हमने देखा कि जितने भी जैसे गयासुद्दीन तुगलक और जितने भी इल्तुतमिश वगैरह हैं वो सारे सैनिक हुआ करते थे, इसलिए धर्म विधान कानून की व्याख्या करना उनके लिए संभव नहीं था, जिसके लिए उन्हें काजियों और मुफ्तियों की सहायता लेनी पड़ी। तो इन्होंने काजी और मुफ्तियों को नियुक्त किया हुआ था, जो भी ऐसे कानून हैं जो धर्म के ऊपर आधारित हैं, क्योंकि जो कानून थे वो पूरे के पूरे इस्लामी यानी शरीयत के ऊपर आधारित आधार किए हुए थे, तो उसकी व्याख्या के लिए उन्होंने काजी और मुफ्तियों की नियुक्ति की थी। अब न्याय अधिकारी कुछ हैं इस तरह से, जैसे एक सबसे पहला अधिकारी है काजी उल कुजात, ये सबसे बड़ा अधिकारी है न्याय का, लेकिन सुल्तान के बाद, जैसा मैंने बताया सुल्तान आपको सर्वोच्च अधिकारी है, तो सुल्तान के बाद न्याय विभाग का प्रमुख अधिकारी है काजी उल कुजात, और इसके अधीन दो और अधिकारी हैं, नायब काजी और अदल। ये इसके नीचे काम किया करते थे और इनकी सहायता के लिए मुफ्ती हुआ करते थे।
दूसरा अधिकारी है अमीर दादबेग ए हजारक, या आप केवल अमीर दादबेग याद रख सकते हैं। अमीर दादबेग जो है वो राजधानी का न्यायाधीश है, राजधानी का न्यायाधीश है। अब ये जो काजी उल कुजात है पूरे साम्राज्य के ऊपर एक जितना भी हायरकी बनी है आप कह सकते हैं, मान इसको मान के चल सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का जज है और चीफ जस्टिस जो है वो आ, सुल्तान है हमारा। तो ये सुप्रीम कोर्ट का जज हो गया और ये हाई कोर्ट का जज हो गया अमीर दादबेग। काजी लश्कर, सेना का जो शिविर लगा है उसका ये न्यायाधीश है। मतलब जब सेना जाती है कहीं शिविर लगाती है तो वहाँ पे न्यायाधीश रख साथ में लेके जाया जाता था, तो उनको काजी लश्कर कहते हैं। इसके अलावा कोतवाल है। कोतवाल जो है नगर पालिका पुलिस का प्रमुख है। और मुहतसिब, मुहतसिब एक अधिकारी, जब मैंने आपको अलाउद्दीन पढ़ाया था उसकी बाजार व्यवस्था, तब भी इसके बारे में जिक्र किया था। ये नगर पालिका का दूसरा प्रमुख अधिकारी है जो लोगों के आचरण पर नज़र रखता था, मतलब उनका जो किस तरह से बिहेवियर है उसके ऊपर ये नज़र रखता था और बाजार पे नियंत्रण भी रखता था और नाप तोल की व्यवस्था भी करता था मुहतसिब। अब ये तो थी हमारी जो केंद्रीय की, केंद्र सरकार की न्याय व्यवस्था। अब हम प्रांतों के बारे में पढ़ लेते हैं। प्रांतों में चार प्रकार की न्यायपालिका हुआ करती थी। चार प्रकार में से पहला था वली या गवर्नर। गवर्नर जो है प्रांत का सर्वोच्च न्यायालय था और प्रांत की अपील यहाँ सुनी जाती थी। लेकिन जब गवर्नर का कोई निर्णय अगर हुआ है तो उसके खिलाफ अगर उसके निर्णय से संतुष्ट नहीं है या फिर कोई ऐसा बहुत ज़्यादा प्रभावशाली व्यक्ति आ गया है जिसको ये गवर्नर डील नहीं कर सकता, तो इसके खिलाफ जो अपील है वो सीधे केंद्र से की जाती थी। मतलब जैसे हम मान लीजिए हाई कोर्ट से सहमत नहीं हुए तो हम सुप्रीम कोर्ट में केस डाल देते हैं, तो उस तरह से उस समय भी जो प्रांतीय न्यायपालिका थी वो इस तरह से ही आधारित थी। वली और गवर्नर पहली थी। उसके बाद था काजी सूबा। अब ये जो वली और गवर्नर है ये अपने प्रशासन और बाकी की गतिविधियों में इतना व्यस्त रहा करता था कि इसको न्याय व्यवस्था मतलब न्याय करने का इतना मौका इसको नहीं मिल पाता था, तो इसलिए काजी सूबा ही न्याय का कार्य देखता था और ये दीवानी और फौजदारी दोनों मामले देखता था, लेकिन राजस्व के मामले पे उसका अधिकार नहीं था। तो हमको ये याद रखना है काजी सूबा दीवानी और फौजदारी मामले तो देख रहा है लेकिन राजस्व से जो जुड़े हुए मामले हैं उनको नहीं देखता। यानी कि जो ये अदालत है उसमें राजस्व से जुड़ा हुआ कोई मामला नहीं आता था। अब राजस्व से जुड़ा हुआ मामला कौन देखता था? दीवाने सूबा। तो दीवाने सूबा जो है ये भूमि राजस्व संबंधी मामले का निर्णय किया करता था। तो काजी सूबा हो गया जो कि दीवानी और फौजदारी यानी कि क्रिमिनल केसेस और छोटे मोटे जो केसेस हैं उनके बारे में डील कर रहा है। और ये दीवाने सूबा जो है ये लैंड रेवेन्यू यानी भूमि राजस्व संबंधी मामलों को जो है ये देख रहा है दीवाने सूबा। अब चौथा है सदर सूबा का न्यायालय। इसका अधिकार बहुत ही सीमित था, क्षेत्राधिकार मतलब इसके बारे इसको बहुत एक छोटा सा छोटी सी जगह दे दी जाती थी, यानी कि छोटा सा क्षेत्र जो है इसके अधीन दिया जाता था। प्रांतीय न्यायालयों में भी केंद्र की तरह मुफ्ती मुहतसिब होते थे। मतलब जब हमने देखा कि काजी उल कुजात के नीचे जो मुफ्ती हैं या मुहतसिब हैं, ऐसे ही प्रांतीय न्यायालयों के नीचे भी उनको दिया जाता था। और मुस्लिम दंड विधि को अत्यंत कठोरता से लागू किया जाता था। और जैसा कि हमने देखा था कि अलाउद्दीन खिलजी या मोहम्मद बिन तुगलक के समय में जो दंड था वो काफ़ी कठोर हो गया था, अंग भंग किए जाते थे और विद्रोहों का जब दमन ये करते थे, उसके अलावा जो दंड दिया करते थे वो काफ़ी कठोर हो गया था। लेकिन ये जो अंग भंग करना है, ये शरीयत इसकी इजाज़त नहीं देता। और फिरोज़ तुगलक का जब शासन आता है तो वो इसको निषेध कर देता है अंग भंग करने को, क्योंकि फिरोज़ तुगलक अपने आप को एक दयालु और शरीयत का पालन करने वाला एक ऐसा मुसलमान बताता है। और इसलिए ये ऐसे बहुत सारे जितने भी ऐसे दंड हैं जो शरीयत जिसकी इजाज़त नहीं देता, उसका ये निषेध कर देता है। और अपराधी को दंडित करने के लिए, क्योंकि पहले बहुत ज़्यादा मतलब जो सुल्तान हैं इससे पहले के, फिरोज़ तुगलक के पहले के, वो सुल्तान काफ़ी कठोर दंड किया करते थे और ये जो शरीयत के आदेश हैं उनकी उपेक्षा अपनी नीति पर आधारित जो है वो विचार को लागू किया करते थे। लेकिन फिरोज़ तुगलक से ये जो पूरी व्यवस्था है, पूरी जो दंड देने की व्यवस्था थी, जो प्रणाली थी, उसमें काफ़ी परिवर्तन आ जाता है। तो ये हमारा आज का लेक्चर था जो हमने तीन इस पर टॉपिक कवर किए हैं, सैन्य व्यवस्था, डाक व्यवस्था और न्याय व्यवस्था। अब हम अपने अगले टॉपिक पे जो प्रशासन है इसका सल्तनतकालीन प्रशासन, उसके बारे में पढ़ेंगे। और जो बहुत सारे इसके विभाग थे, जैसे दीवाने अर्ज के, दीवाने इंशा, दीवाने रसालात, इन सब के बारे में बहुत ही गहनता से इसको हम देखेंगे। और किस तरह से जो सल्तनत काल में वज़ीर थे या वकील जिसको हम कहा कहते हैं, उनके बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद। यदि आपने ये चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो इसको सब्सक्राइब कर लें आने वाले नोटिफिकेशंस के लिए।